मध्य प्रदेश में पिछले 28 साल से बहुजन समाज पार्टी लोकसभा चुनाव के हर मुकाबले में शामिल हुई, लेकिन रीवा और सतना से आगे नहीं बढ़ पाई। चंबल अंचल और बुंदेलखंड में हर बार जीत की बाउंड्री लाइन पर आकर अटक गई। महाकौशल, मालवा और भोपाल संभाग में जमानत बचाना भी मुश्किल रहा। बीएसपी ने एक बार फिर लोकसभा चुनाव में MP में ताल ठोकी है। साल 2019 के आम चुनाव में उत्तर प्रदेश की तरह मध्य प्रदेश में भी समाजवादी पार्टी से समझौता किया गया है। उसे उम्मीद है कि शायद अब उसकी किस्मत खुल जाए। बीएसपी का MP में इतिहास जरा आपको बताते हैं कि बीएसपी उन्नीस सौ इक्यानवे से 2014 तक हर आम चुनाव में उतरी। पार्टी को पहली जीत रीवा में मिली थी। उन्नीस सौ इक्यानवे में रीवा से भीम सिंह पटेल 14,316 वोटों से जीते। रीवा से ही बहुजन समाज पार्टी को उन्नीस सौ छियानवे और 2009 में जीत मिली। विंध्य में बढ़ते जनाधार से पार्टी को उन्नीस सौ छियानवे में सतना से जीत मिली थी। सतना से सुखलाल कुशवाहा ने कांग्रेस के दिग्गज नेता अर्जुन सिंह को तीसरे स्थान पर धकेल दिया था। इन दो सीटों के अलावा बहुजन समाज पार्टी 28 साल में कहीं और जीत हासिल नहीं कर पाई। बहुजन समाज पार्टी ने इस बार आम चुनाव में मध्य प्रदेश में यूपी की तर्ज पर समाजवादी पार्टी से समझौता किया है। उसने समाजवादी पार्टी के लिए टीकमगढ़, खजुराहो और बालाघाट की सीट छोड़ी है। 2019 के आम चुनाव में बहुजन समाज पार्टी ने एक बार फिर चंबल, बुंदेलखंड और विंध्य क्षेत्र पर फोकस किया है। चंबल की भिंड और मुरैना सीट से उसे अभी भी भरोसा है, जबकि ग्वालियर से आशा बंधी हुई है। गुना पर उसका ज्यादा जोर नहीं है, क्योंकि वो जानते हैं कि यहाँ तो सिर्फ महाराज यानी कि ज्योतिरादित्य सिंधिया का सिक्का चलेगा। चंबल में बहुजन समाज पार्टी ने मुरैना संसदीय क्षेत्र में ही परफॉर्मेंस दिया था, लेकिन बीजेपी और कांग्रेस से आगे नहीं निकल पाई। 28 साल में बहुजन समाज पार्टी ने यहां से कुल नौ लाख छियासी हजार वोट हासिल किए, जो कांग्रेस के नौ लाख साठ हजार से ज्यादा है, पर वो भाजपा को पीछे नहीं छोड़ पाई। बात विंध्य की करें तो बहुजन समाज पार्टी को सबसे ज्यादा उम्मीद सतना से है। अच्छेलाल कुशवाहा को टिकट देकर उसकी नजर ओबीसी वोटों पर है। सीधी और शहडोल में उसका वोट प्रतिशत लगातार घट रहा है। बहुजन समाज पार्टी को 28 साल में रीवा से सर्वाधिक 12 लाख से अधिक वोट मिले हैं।